जालोन में आज खाग वित्रण में हो रही की लहवाली को लेकर किसानों ने हंगामा करते हुए रोड जाम किया है तो वहीं मौके पर पहुची पुलिस ने किसानों को समझा बुझा कर जाम खुलवा दिया है बुंदेल खंड इलाके में जिन किसानों के पास सिचाई का बंदुबस्त नहीं है वह किसान साल में सिर्फ एक फसल ही पैदा कर पाते हैं जिसका यह पीक टाइम है ऐसे में अगर समय पर उनको खाद नहीं मिली तो इनके सामने खाने पीने के लाले पढ़ने जैसे हालत हो जाएंगे इसलिए किसान खाद के लिए सुबह से ही लाइन में लग जाता है और शाम होने तक कुछ किसानों को ही खाद मिलती है बाकी को अगले दिन फिर लाइन में लगकर अपनी बारी का इंतजार करना पड़ता है ऐसा ही कुछ आज जालोन पुत्वाली नगर में हुआ है यहां तीन दिन से लाइन में लगे लगे जब किसानों को खाद नहीं मिली तो इन्हों ने जालोन उरह रोड पर जाम लगा दिया और जमीन पर लेट कर प्रदर्शन दिया है जमीन पर लेटे हैं रोड पर कब तक लेटे रहेंगे जमीन बहुते हैं तो जिली तो जिली तो आगा है मिली तो आगा है क्या है पहले है